नमस्कार, welcome back to our own channel. आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत, मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. हमारे इस चैनल पर हम बात करते हैं फूड्स, medicine, प्रोडक्ट रिव्यू और डाइट प्लान के बारे में। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family.
आज हम बात करने जा रहे हैं कि medicine के कवर पे जो उसका नाम लिखा रहता है, जो ड्रग का नाम लिखा होता है, ब्रांड नेम नहीं, जो ड्रग का नाम होता है, उससे हम कैसे पता कर सकते हैं कि ये दवाई किस काम आती है। ये बहुत ही कॉमन चीज़ है, आप सबको ये मालूम होना चाहिए। बहुत सिंपल है, फार्मेसी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है और जो कॉमन पीपल हैं वो भी ये जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आपने सफिक्स और प्रीफिक्स के बारे में सुना होगा। सफिक्स वो होता है ऐसा शब्दांश जो किसी शब्द के बाद में लग कर के उसका विशेष अर्थ देता है, और ऐसे ही प्रीफिक्स होता है जो किसी शब्द के आगे लग कर के उसका अर्थ देता है। सफिक्स जैसे पढ़ाई, लिखाई, यहाँ ई ई आ रहा है यानी कि ये काम किया जा रहा है, और ऐसे ही प्रीफिक्स जैसे उपकार, उपचार, उपनाम, यहाँ उप जो है प्रीफिक्स का काम कर रहा है। ऐसा ही कुछ दवाइयों में भी होता है और अब हम आपको वहीं लेकर के जा रहे हैं। जैसे कि आप जब दवा खरीदने जाते हैं तो उसमें दो नाम दिखते हैं, एक ब्रांड नेम जो कि उस कंपनी का होता है और दूसरा उसका ड्रग या मॉलिकुलर नेम जो कि उस ड्रग का होता है जिस चीज़ से वो दवा बनी हुई है।
सबसे पहले हम एक सिंपल से एग्जांपल से ये जो बात हम कह रहे हैं सफिक्स और प्रीफिक्स, इसकी शुरुआत करते हैं। फैनिक आपने सुना होगा, डाइक्लोफेनिक, ये बहुत कॉमन है डाइक्लोफेनिक नाम, ये पेन किलर होता है, ये non steroidal anti inflammatory drug की कैटेगरी का होता है। ये जो मेडिकेशन है it reduces the pain and inflammation and fever, ये जो है पेन को कम करता है, इन्फ्लामेशन यानी कि सूजन को कम करता है। आप नोटिस कीजिएगा जहाँ भी फैनिक आए, तीन चार नाम मैं आपको बता रही हूँ, डाइक्लोफेनिक, ब्रोमफेनिक, नेफेनिक, ये सारे फैनिक वाला जो वर्ड आ रहा है that means this belongs to non steroidal anti inflammatory drug category. जी हाँ, ये दर्द कम करने की दवा है, आप यहाँ से समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ है फैनिक, फैनिक का मतलब है कि ये दर्द कम करने की दवा है। चलिए एक दूसरा एग्जाम्पल बताती हूँ, पैराजोल। जी हाँ, जैसे कि ओमेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, लैंसोप्राजोल, ये जो प्राजोल लगा हुआ है ये medicine कैटेगरी है antiulcer drugs की। जी हाँ, ये एसिडिटी को कम करती है। जितने भी गैस की प्रॉब्लम होती है लोगों को, इंडाइजेशन होता है, वहाँ पर ये दी जाती है। गैस्ट्रिक ट्रीटमेंट में ये medicine दी जाती है, ओमेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, लैंसोप्राजोल। तो ये जहाँ भी आपको प्राजोल दिखे आप समझ जाएं कि ये जो दवा है ये antiulcer medicine है। चलिए एक नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आपको और देती हूँ जिससे आपको और समझ में आएगा। दो कैटेगरीज हो गई, एक हो गया फैनिक और दूसरा है प्राजोल।
फ्लॉक्सिन, जी हाँ फ्लॉक्सिन, ये जो फ्लॉक्सिन है बेसीफ्लॉक्सासिन, लीवोफ्लॉक्सासिन, ओफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ये बताता है कि ये एंटीबायोटिक है। जी हाँ, फ्लॉक्सिन जहाँ भी लगा हो आप समझ जाइए कि ये एंटीबायोटिक है, यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दी जाती है। जहाँ इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से होता है वहाँ पर ये medicine प्रिस्क्राइब की जाती है। नेक्स्ट है नाजोल। जी हाँ, फ्लूकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, मीकोनाजोल, टेरकोनाजोल, आपने ये नाम सुने होंगे। ये एंटी फंगल कैटेगरी को बताता है। जहाँ भी आप नाजोल वर्ड सुने आप समझ जाएं कि ये नाजोल कुछ और नहीं है, ये एंटी फंगल ड्रग है जो कि फंगल इन्फेक्शन को हटाता है। जहाँ भी शरीर में ऐसे दांत, खाज, खुजली फंगल इन्फेक्शन की वजह से हुई है वहाँ पर ये सारे ऑइंटमेंट्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फ्लूकोनाजोल की क्रीम है, कीटोकोनाजोल की क्रीम है, मीकोनाजोल की क्रीम है, तो ये नाजोल आपको बताता है कि ये एंटी फंगल ड्रग है। नेक्स्ट एग्जाम्पल और देख लेते हैं, वो है माइसिन, जैसे कि अजिथ्रोमाइसिन, कैरिथ्रोमाइसिन, इरिथ्रोमाइसिन, ये सारे एग्जाम्पल एंटीबायोटिक कैटेगरी को बता रहे हैं कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिए जाते हैं। जी हाँ, जहाँ भी आपको माइसिन दिखाई दे, अजिथ्रोमाइसिन, कैरिथ्रोमाइसिन, इरिथ्रोमाइसिन, ये सारे एंटी बैक्टीरियल ड्रग हैं। ऐसा ही एक और एग्जाम्पल है बाइटल। जहाँ भी आपको ये बाइटल दिखाई दे आप समझ जाइए कि ये सेडेटिव इफेक्ट के लिए दिया जा रहा है। जहाँ पेशेंट्स को नींद नहीं आती है या फिर सर्जरी के दौरान ये medicine दी जाती हैं। ऑर्बिटॉल, सेकोबार्बिटॉल, जहाँ भी आपको ये दिखे सफिक्स बिटॉल मतलब कि ये सेडेटिव है। बहुत सारे और एग्जाम्पल्स हैं जिसको हम आगे देखेंगे। I hope आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Bye bye, thanks for watching this video.